देश के यश्यस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधीजी ने देश वासियों के कल्यान के लिए उनके स्वास्थे की रक्षा करना सबसे महत्वा पूरुन समझा और इस दिशा में उन्होंने एक के बाद एक कई कदम उठाए 2014 से पहले बदहाल मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत में सुधार लाने के लिए उन्होंने तेजी से विकास किया और आज देश चिकित्सा के क्षेत्र में आत्म निर्भरता की राह पर है शुरू की माननिय प्रधान मंत्री जी ने उत्तर प्रदेश को दो एम्स की सौगात दी है पुर्वान्चल का व्यक्ति पिमार होता था तो उसे पता नहीं चलता था कहां जाओ कैसे जाओं इलाज कहां करवाओं ये पुर्वान्चल को एम्स देखर के मैंने यहां के गरीबों की बिमारी की विचिंता करने का काम इमानदारी के साथ किया है गोरखपुर में 1011 करोड की लागत से 112 एकड में विस्तरित 18 स्पेशालिटी वह 17 सुपर स्पेशालिटी विभागो वाले एम्स का निर्मार कराया गया है देश का सबसे प्रतिष्ठित हॉस्पिटल एम्स जिसमें इलाज करवाने के लिए प्रदेश के लोगों को दिल्ली जाना पड़ता था वो एम्स अब गोरखपुर में आ गया है जिससे पूरवांचल के साथ साथ पडोसी राज्य बिहार और जारखंड सहित पडोसी देश नेपाल के लोगों को भी उच्चसतर की चिकितसकिये सुविधाओं से वन्चित नहीं होना पड़ेगा 750 बेड और 14 ओपरेशन थेटर की क्षमतावाले गोरखपुर एम्स में सिटी स्कैन, MRI एवं अल्ट्रा साउंड की सुविधा सहित कई गंभीर बिमारियों के इलाज की सुविधा है इसके अलावा चिकितसा शिक्षा के 25 से अधिक पाठ्थिक्रमों सहित MBBS की 125 सीटे हैं आज आजादी के 75 वे वर्ष को पूरा देश अमरित महुत्सव के रूप में मना रहा है इसी कड़ी में माननिय प्रधान मंत्री जी गोरखपुर एम्स को राश्ट्र को समर्पेत कर रहे हैं ये माननिय प्रधान मंत्री जी के स्वस्थ भारत, सुरक्षित भारत के साथ साथ आत्म निर्भर भारत के संकल्प को भी मजबूती देगा सोच इमानदार, काम दमदार